दोस्तों, आज हम आपको बताएँगे कि सांप और नेवले की लड़ाई होती क्यों है। सांप और नेवला प्राकृतिक दुश्मन है। ये ऐसा इसलिए है क्योंकि नेवला सांप को मारता है ताकि वो खुद ज़िंदा रह सके और सांप नेवले को मारना चाहता है ताकि सांप ज़िंदा रह सके। मूल रूप से दोनों को जीवित रहने के लिए एक दूसरे को मारने की आवश्यकता है। ऐसा इसलिए है कि वे एक दूसरे से घृणा करते हैं और एक दूसरे के जान के दुश्मन हैं। अब बात करते हैं कि इनकी दुश्मनी की असली वजह की। सांप और नेवले के बीच की दुश्मनी का असली कारण कुछ और ही है। दरअसल सांप नेवले के बच्चे का शिकार कर लेता है। उसे नेवले के बच्चे भोजन के तौर पर काफ़ी अच्छे लगते हैं। अपने बच्चे को बचाने के लिए नेवला सांप से भिड़ जाता है और इसी वजह से दोनों के बीच दुश्मनी चलती रहती है। आमतौर पर कहा जाता है कि भारत में पाए जाने वाले भूरे नेवले सांप के जहर से बचे रहते हैं, लेकिन यह सच नहीं है। हाँ, नेवलों पर जहर का असर काफ़ी समय बाद करता है। इस वजह से लड़ाई के वक्त सांप को लहूलुहान कर नेवला बचा नज़र तो आता है, लेकिन थोड़ी देर बाद ज़्यादातर मामलों में उसकी मौत हो जाती है। साथ ही साथ सांप के से ज़्यादा फुर्तीला होने की वजह से भी नेवले को फ़ायदा मिलता है। वो अपनी फुर्ती से सांप के डंक से बचा रह जाता है। यही असली वजह है कि सांप और नेवले असल में लड़ते क्यों हैं। और अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो हमारा चैनल सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.